नवस्कार दोस्तों मैं मनी स्वागत करता हूँ आपको अपने इसे यूटूब चैनल पे दोस्तों आप लोग में से बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा था एर पी टेकनिसियन का जो सीवीटी थिरी का रिजल्ट है उसके बाद फाइनल रिजल्ट है पीसी एम बालो का जो रिजल्ट है जो टेकनिसियन है या आपके ड्राइवर का जो रिजल्ट है यानि कि बोले तो फाइनल रिजल्ट की किनका किनका सेलेक्शन हुआ है वो कब आए येलपी है, सभी का एक साथ research रिजल्ट आएगा वो बाद में ऐगा, तो सबसे पहले आपका CVT-3 का resource आगा आप बात कर लेते हैं, CVT-3 का पहले जो आपका साइको है, उसका रिजल्ट कम आएगा, तो उसका result देखिए अभी जो mail किया गया है आरारबी माल्दा को जो mail किया गया है उसमें उन्होंने बताया था कि जून में आएगा CVT 3 का जो आपका result है साइको का result है वो जून में आएगा तो अगर हम जून की बात कर ले तो तकरीवण 15 जून के something में आ सकता है तो अगर बात करें ये तो 15 जून का something में आपका CVT 3D का result आएगा उसके बाद उसमें भी लफड़ा होगा क्योंकि आपको तो पता है कि ALP technician में लफड़ा ही लफड़ा है हर बार वो result देता हर बार कुछ न कुछ लफड़ा होता है उसके बाद फिर date change करता है फिर संसोधन करता है यानि कि जो 15 को अगर result देता है यानि कि आस पास मैं exact date नहीं बता रहा हूँ आस पास अगर 15 जून के तकरीवन अगर result देता है तो वो 10 दिन बाद फिर से उसको संसोधन करेगा तो 10-12 दिन तो उधर लग जाएगा तो final result यानि कि आपका जो cut off है यानि कि जो cut off आपने cross किया है आपका जो merit list निकलेगा उसका जो पूरा जो data है पूरा विवरन है मुझे लग रहा है कि ये जून के फर्स्ट भी किया मिड जूलाई के फर्स्ट भी किया मिड जूलाई में आपका final हो जाएगा यानि कि तकरिवन आपको अभी कितना है अभी तो मई चरह है 27 मई चरह है तो तकरिवन देड महीना आपको लग जाएगे PCM का जो भी है आपका selection होने में या ALP का selection है वो होने में तो minimum आपका देड महीना तो अभी लगेगा ही तो जो आप पूछ रहे थे कि कब साइको का result निकलेगा तो साइको का result ये definite है कि मिड जून में निकल जाएगा लेकिन final जो आपका merit list निकलेगा वो मिड जूलाई तक चला जाएगा क्योंकि आपको तो पता है कि लफड़ा होने वाली है तो ये छोड़ी सी information देनी थी अगर आपको उचित लगा हो ये information तो like कर दीज़ेगा और वीडियो को जादा से जादा से शेयर कर दीज़ेगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल तो सब्सक्राइब कर ही दीज़ेगा क्योंकि आपके अनुसार आपके कमेंट के अनुसार मैं यहीं वीडियो बनाता रहूँगा तो अगले वीडियो मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद